StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों, StudyIQ देख रहे हैं आप और मैं हूं वरुण जौहरी। आज बात करेंगे Nityananda की, कैसे एक रेप का आरोपी जिसके ऊपर लाखों डॉलर के फ्रॉड का भी आरोप था, 15 साल तक करीबन भारत में बाबा के भेष में, योगी के भेष में रहता रहा और अचानक से फिर एक दिन वो भारत से भाग जाता है। और भागने के बाद भी एक ऐसी चीज़ उसने की जिसने पूरी दुनिया को सन्न कर दिया था। Nityananda ने भारत से भागने के बाद अपना एक देश बना लिया, ऐसा दावा किया गया। क्या थी इस देश की हकीकत, क्या ये असल में एग्जिस्ट करता भी है या नहीं, ये सब आज आपको बताने वाले हैं। भारत से ये भागा कैसे, ये आज आपको बताने वाले हैं। और कैसे इसने इस फर्जी देश को यूनाइटेड नेशंस कॉन्फ्रेंस में वहाँ तक ये इसको ले गया, तो इन सब चीज़ों की कहानी क्या है, ये सब आज आपको बताने वाले हैं, Nityananda की पूरी हकीकत। और ये सब चीज़ें, ये पूरी कहानी, आज का एपिसोड आपके यूपीएससी के लिहाज से भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपके GS4 के एथिक्स को कवर करता है। यहाँ पे आपको कई सारी ऐसी चीज़ें समझने को मिलेंगी, ऐसी केस स्टडीज़ आप इसमें से समझ सकते हैं। शुरुआत करते हैं आज के एपिसोड की। Nityananda का जन्म हुआ 1 जनवरी 1978 को तमिलनाडु के थिरुवन्नमलाई में। ये बताया जाता है कि 1 जनवरी 1978 को इसका जन्म हुआ। हालांकि इसमें भी बहुत से झोल बताए जाते हैं जो साल है उसके अंदर। कुछ लोग कहते हैं कि इसका जन्म 77 में हुआ है और जो उसके दस्तावेज़ों में है वो 78 में है, तो इस तरह की चीज़ें सामने आती हैं। खैर, एक मिडिल क्लास परिवार में इसका तिरुवन्नमलाई में जन्म हुआ। नाम था राजशेखरन। पिता जो थे वो किराने की दुकान चलाते थे, माँ हाउसवाइफ थी, साथ में दो छोटे भाई थे। तो ये तीन, ये करीबन 5 लोगों का परिवार था। शुरुआती दौर में जब Nityananda करीबन 3 साल का था तो इस तरह की बात बताई जाती है कि तिरुवन्नमलाई में एक बहुत ही जाने माने योगी हुआ करते थे, योगीराज योगानंद पुरी। उन्होंने ये प्रेडिक्ट किया था Nityananda को देख के कि ये जो बच्चा है ये आगे जाके एक बहुत बड़ा संत बनेगा। हालांकि इस तरह की चीज़ों का कोई प्रमाण नहीं मिलता है, ये Nityananda के द्वारा बताई गई ही चीज़ें हैं। तो यहाँ पे ये इस तरह की चीज़ बताई जाती है। Nityananda ने यहाँ से अपनी, जब उसकी उम्र बढ़ रही थी तो अपनी पढ़ाई को आगे बढ़ाना शुरू किया और पढ़ाई में उसने मैकेनिकल इंजीनियरिंग में डिप्लोमा किया है। इंजीनियरिंग में डिप्लोमा करने के बाद में Nityananda का बताया जाता है कि उसके गुरु की डेथ होने के पहले तक ये अपनी पढ़ाई कर रहा था, मैकेनिकल इंजीनियरिंग में डिप्लोमा कर रहा था। और गुरु की डेथ होने के बाद में Nityananda बैंगलोर आ जाता है। बैंगलोर में आने के बाद में साल बताते हैं करीबन 2003, बैंगलोर में Nityananda ने अपना एक आश्रम, पहला आश्रम शुरू किया, Nityananda ध्यान पीठम नाम से। ये जो ध्यान पीठम था ये बैंगलोर के पास में बिडाडी में स्थित था, ये वहाँ पे बनाया गया था। और इसके बाद में इसने कुछ ही समय में, कुछ ही महीनों में इसकी एक और ब्रांच बना ली और ये ब्रांच बनाई गई थी यूएस में, यूनाइटेड स्टेट्स में। ये यहाँ से सामने चौंकाने वाली बात है एक तरह से, अगर आज के दौर में ये देखा जाए, आज जो सिनेरियो है Nityananda का, क्योंकि सब लोग जानते हैं कि उसने क्या किया है, तो इसने 2003 में ही अपनी यहाँ से एक पहली ब्रांच जो थी वो यूएस में बना ली थी। यहाँ से इसने यूएस में जो ब्रांच बनाई थी वो लॉस एंजलिस में बनाई, नाम था लाइफ ब्लिस फाउंडेशन।
ये ब्रांच बनाई जाती है और इसके बाद में इसने गैदर करना शुरू कर दिया, इकट्ठा करना शुरू कर दिया दुनिया भर से फॉलोअर्स को। कई सारे ऐसे विदेशी लोग थे जो कि इसके फॉलोअर्स, इसके डिसिपल बन के, शिष्य बन के, शिष्याएँ बन के इसके साथ में जुड़ना शुरू हो चुके थे। Nityananda ने इसके बाद जब से 2003-4 और इसके बाद में जो साल इसके चले हैं, काफ़ी सारे सीडो साइंटिफिक क्लेम्स किए। इस तरह की बातें कहीं अपने प्रवचनों में कि उसने सूर्योदय को, सनराइज़ को 40 मिनट तक डिले कर दिया था। उसने उसको 40 मिनट सूरज सूरज को उगने से डिले कर दिया था। साथ में उसने बताया कि ये जो पशु पक्षी हैं, इनको, इनसे वो बात करता है, इनको ये बोलते हैं उसके साथ में, इनको उसने भाषा भाषाएं सिखाई हैं तमिल और संस्कृत। साथ में उसने ये जो फॉर्मूला है मास एनर्जी इक्विवेलेंस का, E equal to M C square, इसको डिसअप्रूव कर दिया। ये अपने प्रवचनों में इस तरह के कई सारे स्यूडो साइंटिफिक क्लेम्स करता आ रहा था। इसने इस तरह के भी क्लेम किए कि ये जो इंसान है और ख़ुद Nityananda जो है वो दीवारों के आर पार देख सकता है, चीज़ों के आर पार देख सकता है, उसके पास तीसरी आंख है, थर्ड आई है। खुद को ये एक तरह से सेल्फ स्टाइल्ड गॉडमैन ये बन चुका था, ये खुद को भगवान का अवतार बताता था। इसने ये भी कहा, एक क्लेम ये भी किया कि अपनी तीसरी आंख से Nityananda ने, जो इसके फॉलोअर्स भी मानते हैं और वो ये कहते हैं कि बयासी अंधे बच्चों को उनकी जो ब्लाइंडनेस, जो उनका अंधापन है, जो ब्लाइंडनेस है, उसको ठीक कर दिया था। बयासी अंधे बच्चों की अपनी तीसरी आंख से, एक जगह से बैठे हुए दूसरी तरफ, दूसरी जगह बच्चे जहाँ पे थे उन लोगों को। इस तरह के कई सारे क्लेम्स आए। 2004 से Nityananda ने अपनी बुक्स निकालना शुरू किया, किताबें निकालना शुरू की। अभी तक बताते हैं करीबन 500 से ज़्यादा किताबें हैं जिन पे Nityananda का नाम है, जो Nityananda ने लिखी है, इस तरह की बात कही जाती है। 2004 से इस तरह का समय आ चुका था कि हर अगले साल में कम से कम 3 से 4 बुक्स, 3 से 4 किताबें Nityananda की सामने मार्केट में आती थीं। 2010 तक जो थे इसके फॉलोअर्स बहुत तेज़ी से बढ़ रहे थे, लगातार ये फॉलोअर्स बढ़ते जा रहे थे। अपने फॉलोअर्स के साथ में कैलाश मानसरोवर की यात्राओं पर जाता था और ये उन्हीं के खर्चों पर जाता था। ये बताता था कि एक अलग एक्सपीरियंस आप लोगों को मिलेगा और फॉलोअर्स देश विदेश से आके इसको पैसा देते थे और ये लोग कैलाश मानसरोवर की यात्रा पर जाते थे, अलग-अलग तीर्थ पर जाते थे। ये सब कुछ चल रहा था। बैंगलोर में Nityananda अपना जो ध्यानपीठम आश्रम था उसको चला रहा था, विदेशों से लोग आके वहाँ पर रहते थे। लेकिन अब 2010 में पहली बार Nityananda का नाम सामने आता है एक बहुत बड़ी कंट्रोवर्सी में। दोस्तों, इस एपिसोड में आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें, अगर आप या आपके कोई परिजन, आपके दोस्त यूपीएससी सीएसई की तैयारी करना चाहते हैं या कर रहे हैं, आपका सपना है इस एग्जाम को क्रैक करना, आईएएस बनना, यहाँ पर भारत का best affordable education platform StudyIQ आपके लेकर आया एक programme P two I. Prelims to interview इस प्रोग्राम का नाम है और यहाँ पर आपको प्रीलिम्स से लेकर के इंटरव्यू तक की पूरी तैयारी कराई जाती है। मॉर्निंग बैच है, इवनिंग बैच है, आपकी सहूलियत के हिसाब से अपना बैच चूज़ कर सकते हैं। हिंदी, इंग्लिश, इंग्लिश तीनों भाषा में बैचेज अवेलेबल हैं। यहाँ पर आपको लाइव क्लासेज मिल जाती हैं, रिकॉर्डेड क्लासेज मिल जाती हैं, ज्ञानवानी सेशंस मिल जाते हैं जहाँ पे बड़े बड़े ब्यूरोक्रेट्स के साथ में आपके सेशंस होते हैं, मोटिवेशनल आपको लेक्चर्स दिए जाते हैं, मेंटोरशिप मिल जाती है वन टू वन, साथ में आपको यहाँ पे मॉक टेस्ट मिल जाते हैं, टेस्ट सीरीज मिल जाती है। कई सारी सहूलियतों के साथ ये बैच आपको मिलता है। यहाँ पे इसके तीन अलग अलग जो बैच है इसमें तीन अलग इसके कैटेगरीज हैं। एक आपका सिल्वर है, एक गोल्ड है, एक प्लेटिनम है। अपने हिसाब से, अपनी सहूलियत के हिसाब से। सिर्फ फ़र्क ये है कि तीनों बैचेज़ में टाइम का डिफरेंस है, जो वैलिडिटी है उसका डिफरेंस है। एक आपको मिलता है अठारह महीने के लिए, एक तीस महीने के लिए और एक बयालीस महीनों के लिए। अठारह महीने का जो P2I का बैच है, आप यहाँ पे जो सत्तर हज़ार का वो बैच है, आपको एक बड़े discount के साथ मिलता है अगर आप ये कोड लगाते हैं। VJLIVE कोड लगाते ही आपको ये जो सिल्वर बैच है जिसकी कीमत सत्तर हज़ार रुपये है, वो महज चौबीस हज़ार रुपये में मिल जाता है और ये आप अवेल कर सकते हैं इकतीस अक्टूबर तक। जल्दी से जल्दी अपनी तैयारी को मजबूत बनाने के लिए और एक बड़ा discount लेने के लिए इस कोड को लगाइए, अपने कोर्स को परचेज आप कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको सारी लिंक्स मिल जाएंगी। साथ ही साथ में StudyIQ के बुक्स के लिए भी, जो आपकी यूपीएससी सीएससी की बुक्स हैं, हर सब्जेक्ट की, हर टॉपिक की अलग से हमारे पास में बुक्स हैं और यहाँ पे आपको उसका भी डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। एक बड़ी सेल चल रही है, यहाँ पे भी जब आप VJLIVE कोड लगाएंगे तो बाकी किसी भी कोड के कंपैरिजन में आपको सबसे बड़ा discount यहाँ पे मिलता है। जल्दी से जल्दी अपनी तैयारी को मजबूत करने के लिए इस स्टेप को लीजिए और इस कोड को लगाइए। धन्यवाद। तो अब आगे बढ़ते हैं अपने एपिसोड में। 2010 से Nityananda की मुश्किलें इस तरह से बढ़ना शुरू हुई कि 2010 में मार्च के महीने में Nityananda का एक ड्राइवर था, लेनिन करुप्पन। लेनिन करुप्पन ने चेन्नई के सन टीवी को कुछ वीडियो फुटेजेस दिए। ये वीडियो फुटेजेस थे Nityananda के आश्रम के, बैंगलोर के आश्रम के, जिसमें Nityananda के बेडरूम की कुछ वीडियोस थी जहाँ पे वो एक महिला के साथ में कॉम्प्रोमाइजिंग पोजीशन में नज़र आ रहा था। चेन्नई की सन टीवी ने इसमें से एक वीडियो को टेलीकास्ट भी किया। जब टेलीकास्ट किया तो पूरे तमिलनाडु में ये जो वीडियो था वो तेज़ी से वायरल होने लगा और ये खबर फैल गई, क्योंकि इसमें जो महिला दिख रही थी वो बताया गया कि ये तमिल एक्ट्रेस, तमिल फिल्मों की एक्ट्रेस रंजीता थी, जो कि Nityananda की शिष्या भी थी। ये चीज़ें जब सामने आई तो Nityananda और रंजीता दोनों ने ही इन वीडियोस को फेक बताया और इसके बाद चेन्नई के जो सन टीवी था और बाकी चैनल्स थे उनके ऊपर लॉ सूट भी फाइल कर दिया। ड्राइवर ने यह भी आरोप लगाया Nityananda के ऊपर कि उसने क्रिमिनल इंटिमिडेशन एक तरह से उसका किया है, मतलब उसको धमकाया है, उसको जान से मारने की धमकी दी है Nityananda ने। ये सारी चीज़ें सामने आई, लेकिन इस पर Nityananda का ये कहना था, उसने अपने फॉलोअर्स से ये कहा एक अपने प्रवचन में कि उसने इस वीडियो को, इसका खंडन किया उसने और कहा कि इस वीडियो को उसने चार यूएस के एक्सपर्ट से इसकी जांच कराई है और ये डॉक्टर निकला, ये फेक है। खैर वो अपने बचाव में ये बातें कह रहा था, लेकिन इसके बाद ये मामला शांत भी नहीं हुआ था कि 2010 में ही यूनाइटेड स्टेट्स की एक सिटीज़न, यूएस की एक, एक सिटीज़न आरती राव, आरती राव ने, जो कि Nityananda की डिसिपल थी, जो कि उसकी शिष्या भी थी, उस पर एक आरोप लगाया, एक बड़ा संगीन आरोप था ये। आरती राव ने यह कहा कि यूएस में और भारत में Nityananda ने करीबन पाँच सालों तक, 2004 से 2009 तक, आरती राव का यौन शोषण किया है, उसका रेप किया है लगातार। ये आरोप जब लगा यहाँ से, इस पे आरती राव ने यूएस में मिशिगन में वहाँ पे पुलिस डिपार्टमेंट को अपनी कंप्लेंट दी, लेकिन वहाँ से जब कार्रवाई नहीं हुई तो फिर उसके बाद इस यूएस सिटीज़न ने, आरती राव ने, कर्नाटका पुलिस को भारत में यहाँ पे अपना एक केस फाइल किया। जब यहाँ केस फाइल हुआ, इसके बाद में अब Nityananda की क्योंकि मुश्किलें लगातार लगातार बढ़ ही रही थीं एक तरह से आप ये देखिए, Nityananda ने यहाँ पे क्या कहा इसके अपने बचाव में, उसने ये कहा कि ये जो लड़की है, ये महिला जो है, ये खुद ही इसने Nityananda को अप्रोच किया था एक लेटर के साथ में, उसकी जो एसटीडी है, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज़ है, उसको क्योर करने के लिए। और इसके बाद में Nityananda यहाँ से अपना बचाव में ऐसी चीज़ें अपने प्रवचनों में कहता रहा। Nityananda के ये जो खिलाफ इसके केसेस थे वो लगातार सामने आ रहे थे। इन्वेस्टिगेशन इस केस की दी जाती है सीआईडी को, सीआईडी के पास इन्वेस्टिगेशन पहुंचती है। और इसी बीच में हुआ क्या कि जून के महीने में ही, जून के महीने में Nityananda ने अपने आश्रम में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक जर्नलिस्ट था जिसने इसी ये जो रेप का मामला चल रहा था Nityananda के ऊपर, इसमें सवाल किया। उस सवाल से Nityananda ने गुस्साए हुए Nityananda ने एक तरह से उस जर्नलिस्ट के साथ में हाथापाई कर दी। जब ये हाथापाई हुई, यहाँ से केस फिर से रजिस्टर्ड हुआ Nityananda के खिलाफ और इस बार उसको फिर से अरेस्ट भी कर लिया गया। अब ये अरेस्ट होता है, गिरफ्तार होता है, बताते हैं करीबन करीबन 50 से 52 दिनों तक ये जेल में भी रहा। जेल से बाहर आने के बाद अब Nityananda ने एक बहुत ही अजीब बयान दिया। ये बयान कुछ इस तरह का था कि उसने कहा कि मैं ना तो मेल हूँ, मैं ना तो फीमेल हूँ, मैं कैपेबल ही नहीं हूँ वो सारी चीज़ें करने के जिनका मुझ पर आरोप लगाया जा रहा है। मेरे साथ कुछ इस तरह की चीज़ हुई, मेरी बॉडी में एक ऐसा चेंज हुआ था 12 साल की उम्र में कि एक जेनेटिक म्यूटेशन हुआ। उसके बाद 22 साल की उम्र में एक और जेनेटिक म्यूटेशन इस तरह का हुआ कि जब मुझे पता चला कि मैं कोई ना साधारण आदमी नहीं हूँ, कोई साधारण इंसान नहीं हूँ और मैं ये सारे एक्ट कर ही नहीं सकता जिनका मुझ पर आरोप लगाया जा रहा है। खैर, ये सारी चीज़ें अब यहाँ से चलना शुरू हुई। Nityananda जेल से क्योंकि बाहर आ चुका था, एक बार जेल गया हुआ था वो। ये सब चलता रहा, साल बीतते गए। Nityananda अपने अलग अलग राज्यों में भारत के आश्रम बनाता रहा। ऐसा ही एक आश्रम उसने गुजरात में भी बनाया था। गुजरात में जो आश्रम इसने बनाया था इसका नाम था योगिनी सर्व सर्वज्ञ पीठम। 2019 में क्या हुआ, 2019 क्योंकि अभी आ चुका था, योगिनी सर्वज्ञ पीठम आश्रम के नाम से एक केस फाइल हुआ कोर्ट में, एक केस आया कोर्ट के सामने। हुआ यह था कि साल 2019 नवंबर में तमिलनाडु के एक कपल ने, एक दंपत्ति ने हाई कोर्ट ऑफ चेन्नई को अप्रोच किया और उन्होंने ये क्लेम करते हुए ये कहा कि उनके तीन बच्चों को बैंगलोर के Nityananda के आश्रम से चेन्नई में इस आश्रम में ले जा, हाँ, माफ़ कीजिएगा, गुजरात में इस आश्रम में ले जाया गया अहमदाबाद के अंदर, ये जो योगिनी सर्वज्ञ सर्वज्ञ पीठम आश्रम है, और वहाँ पे ले जाया गया इनके तीन बच्चों को इनकी मंजूरी के बिना। और इसके बाद Nityananda उनको रखे हुए और वहाँ से वो वापस नहीं आए अभी तक। तो ये जो कपल था इसने कोर्ट के सामने अर्जी डाली थी, अपनी अपील की थी कि ये अपने बच्चों की कस्टडी Nityananda से मांग रहे हैं। जब ये केस सामने आया तो कोर्ट ने Nityananda को तलब किया, उसको कोर्ट में हाजिर होने के लिए कहा गया, पुलिस को भी कहा गया कि इसकी तहकीकात की जाए कहाँ पे। कई बार कोर्ट की हियरिंग्स जब हुई तब Nityananda कोर्ट में अपीयर ही नहीं हुआ, ये कोर्ट में आया ही नहीं। इसके बाद पुलिस ने, क्योंकि गुजरात पुलिस ने भी अब 17 नवंबर 2019 को एक एफआईआर रजिस्टर की, एफआईआर यहाँ पे रजिस्टर होती है, इसको इसकी छानबीन के लिए, इसको लेने के लिए जाया जाता है और इसके बाद में अगले ही दिन गुजरात पुलिस का एक स्टेटमेंट सामने आता है कि नित्यानंद जो है वो भारत से फरार हो गया है, वो भारत से भाग गया है। नित्यानंद का ये जो भागना था भारत से, ये पहले से एक लंबी प्लानिंग के तहत किया गया था, क्योंकि आप ये देखिए कि जो डिटेल सामने आए बाद में, नित्यानंद का जो पासपोर्ट था वो 2008 में 1 अक्टूबर को बैंगलोर ऑफिस से इशू हुआ था और उसकी जो वैलिडिटी थी, जो उसकी एक्सपायरी डेट थी, वो थी 30 सितंबर 2018। वो सितंबर 2018 में एक्सपायर भी होने वाला था, वो तभी तक वैलिड था। इसके बीच में नित्यानंद ने एक दफ़ा रिन्यूअल के लिए, अपने पासपोर्ट के रिन्यू करने के लिए अप्लाई किया हुआ था बैंगलोर ऑफिस में, लेकिन उसको वहाँ से एनओसी नहीं मिली थी। इसके बावजूद ये बताया जाता है कि नित्यानंद जो है वो भारत से नेपाल के रास्ते भाग निकला है और साथ में ये भी कहा जाता है इस चीज़ों को देखते हुए कि 30 सितंबर 2018 के पहले ही नित्यानंद भारत से भाग चुका था। ये जो केस उस पर चल रहे थे, जो कोर्ट में भी केस पहुंचा था, वो 2019 में पहुंचा है, नवंबर में, लेकिन वो एक साल पहले ही यहाँ से भाग चुका था। इस तरह के भी अनुमान यहाँ से लगाए जाते हैं। खैर, गुजरात पुलिस ने इसके बाद गुजरात पुलिस ने कर्नाटका सीआईडी के साथ भी संपर्क किया, क्योंकि दोनों ही स्टेट के जो पुलिस थी वो इसकी तलाश में थी। साथ ही साथ में यहाँ पे इंटरपोल को भी कांटेक्ट किया गया। गुजरात पुलिस को ये पता चला कुछ सूत्रों से कि नित्यानंद जो है वो इक्वाडोर में, साउथ अमेरिका के इक्वाडोर में और त्रिनिदाद और टबाको में छुपा हुआ है कहीं पे। ये सब चीज़ें सामने आती हैं, लेकिन इसी बीच में जब पुलिस नित्यानंद की तलाश में थी, पीछे थी, इधर दिसंबर 2019 में एक बहुत बड़ा एक और आरोप नित्यानंद के ऊपर लगता है। तो इस बार ये आया था फ्रांस से। फ्रांस गवर्नमेंट की एंट्री यहाँ पे होती है जब एक कंप्लेंट रजिस्टर हुई फ्रांस के अंदर, जिसको बाद में भारत में भी उसकी तहकीकात की गई। फ्रांस गवर्नमेंट ने एक कंप्लेंट रजिस्टर की थी एक फ्रेंच डिवोटी की। नित्यानंद का एक फ्रेंच डिवोटी था, उसका एक फ्रेंच फ्रेंच शिष्य था, जिसने आरोप लगाया था कि नित्यानंद ने उससे करीबन चार लाख डॉलर्स लूटे हैं। उससे करीबन चार लाख डॉलर्स उसने नित्यानंद को दिए थे और ये लेके फरार हो चुका है, यहाँ से भाग चुका है। फ्रेंच गवर्नमेंट ने जब यहाँ पे इंटरपोल को अलर्ट किया, इंटरपोल भी इसमें अब सामने अलर्ट पे आ गया था। दिल्ली में फ्रेंच एम्बेसी जो है उसने भी फ्रांस गवर्नमेंट की पूरी यहाँ पे मदद की नित्यानंद की सारी डिटेल्स भारत से निकालने में। ये सब चीज़ें चली रही थी, लेकिन इसी बीच में एक वेबसाइट सामने आती है। एक वेबसाइट सामने आई जिससे ये साफ तौर पे एक तरह से क्लियर हुआ कि नित्यानंद भागा और भाग के ये कर क्या रहा है। इस वेबसाइट से जो डिटेल्स मिली वो ये थी कि नित्यानंद ने इक्वाडोर के एक आइलैंड पर, एक द्वीप पर अपना एक देश बसा लिया है और ये देश है, इसका नाम उसने kailasa रखा है, जैसे कि महादेव का निवास स्थान माना जाता है कैलाश पर्वत को, इसी तरह से उसी तर्ज पर उसी के नाम पर, कैलाश कैलाश पर्वत के नाम पर इसने अपना इक्वाडोर के एक आइलैंड पर एक देश बसा लिया है नाम से Kailasa. इस देश का खुद का एक ध्वज भी है, झंडा भी है, जिसको ऋषभ ध्वज कहा जाता है, जिसमें नंदी की फोटो एक तरफ और एक तरफ परम शिवा के फॉर्म में Nityananda की तस्वीर है। एक वेबसाइट है इसकी पूरी जिस पे सारी डिटेल्स हैं इसके अलग अलग डिपार्टमेंट्स की, जिस तरह किसी देश के गवर्नमेंट की होती है। साथ में यहाँ पे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की तरह इनका रिजर्व बैंक ऑफ Kailasa है। यहाँ पे इनके जो नेशनल एम्बलम है इनके पास में, और इस देश को बताया जाता है Kailasa को Nityananda के कि ये पृथ्वी पर हिंदू हिंदुओं का सबसे बड़ा राष्ट्र है। यहाँ पे जो भी रेफ्यूजीज़ हैं, जो भी हिंदू रेफ्यूजीज़ हैं पूरी दुनिया भर से, अगर उन्हें कहीं जगह नहीं मिल रही है तो वो यहाँ पे आके रह सकते हैं। इस तरह की चीज़ें आती हैं। लेकिन सवाल यहाँ पे ये भी खड़ा होता है कि यहाँ पे आया कैसे जाएगा। तो दिसंबर 2020 में Nityananda ने Kailasa के लिए फ़्लाइट्स भी, उनका भी अनाउंसमेंट किया था, और हाल ही में अभी उसने सिटीज़नशिप के लिए ई वीज़ा का भी अनाउंसमेंट वहाँ से किया है। तो ये सारी चीज़ें लगातार चल रही थी। खैर 2019 में ये चीज़ें जब सामने आई, इसके बाद ये भी चीज़ सामने आई कि इस देश का जो है वो एक अलग पासपोर्ट भी है। ठीक है, यहाँ पे तीन भाषाएँ जो मेन इनको रखा गया है वो हैं इंग्लिश, संस्कृत और हिंदी। साथ ही में Kailasa के अंदर यहाँ पे इसके Nityananda के Kailasa में security, defence, commerce, housing, education, इन सब तरह के डिपार्टमेंट्स भी यहाँ पे मौजूद हैं। तो ये एक तरह का इसने सारा अपना एक देश बना लिया है, ये क्लेम किए गए यहाँ से। खैर ये सारी जानकारी जो थी वो सिर्फ अभी तक एक वेबसाइट पे ही अवेलेबल है और इस देश का कोई भी कहीं भी एग्जिस्टेंस नहीं मिला है, इसका कोई प्रूफ नहीं मिला है। लोगों ने बहुत ज़्यादा इसकी तहकीकात की है लेकिन कहीं भी ये पता नहीं चला है कि ये एक्चुअली है कहाँ। ये सब चीज़ें जब सामने आ रही थी तो भारत की एजेंसीज ने, सीआईडी ने सीआईडी ने international criminal police organisation Interpol को कांटेक्ट किया और इंटरपोल से ब्लू कॉर्नर नोटिस Nityananda के नाम पे इशू करने के लिए कहा। Blue corner notice basically Interpol issue करता है अपने जो उसकी मेंबर कंट्रीज़ हैं उनके साथ में ये इस तरह से किसी शख्स की इंफॉर्मेशन निकालने के लिए, उसकी इंटरनल इंफॉर्मेशन उनके देश में वो है या नहीं, ये सब निकालने के लिए। इसमें जैसे आइडेंटिटी हो गई, उसकी लोकेशन हो गई, उसकी एक्टिविटीज़ हो गई, क्या वो उनके देश में कर रहा है, तो ये सब चीज़ें निकालने के लिए यहाँ से इशू किया जाता है। लेकिन यहाँ से अब ये सब चीज़ें तो भारत की जो पुलिस है, साथ में फ्रेंच अथॉरिटीज़ जो थी वो सब कर ही रही थी, उन्होंने भी इंटरपोल को कांटेक्ट किया था। लेकिन इस बीच जब इक्वाडोर की गवर्नमेंट से सवाल किया गया कि क्या उनके यहाँ Nityananda है या इस तरह का Kailasa नाम का कोई आइलैंड, ऐसी कोई नई सिटी जो है, जो ऐसा कोई नया देश है वो बसा लिया इसने, तो यहाँ से उन्होंने साफ इनकार कर दिया। इक्वाडोर की गवर्नमेंट ने कहा कि हमारे यहाँ Nityananda नहीं है, ना ही ऐसा कोई Kailasa नाम का कोई नेशन है। लेकिन रिपोर्ट्स के मुताबिक ये बताया गया कि Nityananda जो है ये पहले से बहुत लंबी चौड़ी एक प्लानिंग थी इसकी, जब से 2010 में इसकी एक फंसना शुरू हुआ था, 2012 में ये चीज़ें बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से चल रही थी पूरे भारत में, इस पर आरोप लगते जा रहे थे। इसके बाद ये करीबन 2012 से 2018 के बीच में इन छः सालों में इसने इस तरह का अपना पूरी प्लानिंग करके ये किया है कि वह एक ऐसे देश को चुना, इक्वाडोर को, जहाँ पे जिसके साथ भारत की कोई एक्स्ट्राडिशन ट्रीटी नहीं है, और ये वहाँ पे जाके इसने ये रहने लगा है, वहाँ पे छुप गया है।
ये कितनी बात सच है, ये इक्वाडोर पे एक आइलैंड यहाँ पे kailasa नाम का है, इसके अभी तक तो कोई प्रमाण नहीं मिले हैं। लेकिन जब यहाँ पे हमारी मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स ने इस पे क्या कहा, आप ये सुनिए। मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के स्पोक्स पर्सन से जब एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में सवाल किया गया था तो उन्होंने कहा कि एक व्यक्ति जो खुद के एक देश को बनाने का दावा करता है, इसके बारे में जवाब देना क्या वाकई ज़रूरी है, क्योंकि ये एक तरह से एक फेक बात है। साथ ही उन्होंने ये कहा कि सिर्फ एक वेबसाइट बनाने से ये मतलब नहीं होता कि आपने एक देश बना लिया है। कुल मिला के एम ई ए का ये कहना था, मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स का, कि इसने सिर्फ एक वेबसाइट बनाई है, वो सिर्फ सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो सिर्फ एक वेबसाइट पर अवेलेबल है और इस तरह का कोई देश एग्जिस्ट नहीं करता है। ये सिर्फ एक भगोड़ा है जो कि यहाँ से भागा हुआ है भारत से। लेकिन सवाल यहाँ पे यही है कि जब वो भागा है तो इसको भारत वापस लाने के लिए क्या किया जा रहा है। खैर, इसके बाद यहाँ से Nityananda जो था ये दुनिया को अब एक और बड़ा झटका देने वाला था और ये झटका आने वाला था साल 2023 में, और ये इस तरह का झटका था जिसने पूरी दुनिया को सन्न कर दिया था। साल 2023 24 फरवरी को यूनाइटेड नेशंस की committee on economic social and cultural rights CESCR इसने जेनीवा के अंदर एक जनरल डिस्कशन का आयोजन किया था। CESCR ने जेनीवा में एक जनरल डिस्कशन का आयोजन किया जिसके लिए इन्होंने अपनी वेबसाइट के ऊपर एक रजिस्ट्रेशन लिंक भी डाली थी। ये रजिस्ट्रेशन लिंक जब इन्होंने डाली तो इसके बाद Nityananda और उसके जो फॉलोअर्स थे, जो उसके kailasa के रिप्रेजेंटेटिव्स थे, वो इसी मौके की क्योंकि तलाश में थे इसी तरह की, क्योंकि इससे वो क्या कर सकते थे कि वो kailasa को, जो इनका एक देश है जिसको एक देश कह रहे हैं, ये इसको दुनिया के बीच में एक पहचान दिलवा सकते थे, दुनिया के बीच में उसको ख्याति दिलवा सकते थे। यहाँ से यूनाइटेड नेशंस की इस ऑर्गेनाइजेशन ने इस डिस्कशन के लिए ये कहा था कि सभी मेंबर्स को, जो भी मेंबर स्टेट्स हैं, उनको इकोनॉमिकल और सोशल कल्चरल राइट्स के ऊपर अपनी रिपोर्ट्स बनानी है और साथ ही साथ में कोई भी मेंबर स्टेट, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन या कोई भी इंडिविजुअल अगर उनके किसी भी C S C S C R को अप्रोच कर सकता है, अगर उनके किसी भी आ, उनका दुरुपयोग हो रहा है या उनके साथ में कोई ज़्यादती हो रही है तो। इसी रेगुलेशन के चलते 24 फरवरी 2023 को यूनाइटेड नेशन की इस कॉन्फ्रेंस में, उस डिस्कशन के अंदर Nityananda के बनाए गए देश यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ kailasa के सात रिप्रेजेंटेटिव, सात लोग जिनीवा इस प्रेस कॉन्फ्रेंस, इस यूएन कॉन्फ्रेंस में पहुंच जाते हैं। अब ये यहाँ पे पहुंचे, kailasa को खुद का, kailasa की खुद को एक तरह से परमानेंट एम्बेसडर बताते हुए एक लड़की सामने आई। एक लड़की थी जिसका नाम था विजय प्रिया Nityananda. विजय प्रिया Nityananda जो कि पीताम्बर साड़ी पहनी हुई थी, काली पगड़ी थी उसके सिर पे, रुद्राक्ष की मालाएं पहनी हुई थी, उसके आर्म पे Nityananda का एक टैटू था। ये इस तरह की एक लड़की और बाकी पांच लड़कियों के साथ में, और एक दो उसमें, एक उसमें आदमी भी था Nityananda का रिप्रेजेंटेटिव kailasa का। ये लोग यहाँ पे यूएन कॉन्फ्रेंस में वहाँ पे पहुँच जाते हैं और यहाँ पे पूरे बाकी देशों के सामने उस कॉन्फ्रेंस में इन लोगों ने खुद को इंट्रोड्यूस करते हुए Nityananda विजय, जो विजय प्रिया जो लड़की थी, उसने ये कहा कि Kailasa प्राचीन हिंदू नीतियों और प्रिंसिपल्स के तहत जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट है उस पर काम कर रहा है। और साथ में उसने Nityananda के बारे में कहा कि Nityananda जो हैं वो एक तरह से देश में, उन्हीं के देश में उनको उपदेश देने से मना कर दिया गया, उनको रोक लगा दी गई, उन्हें देश निकाला कर दिया गया, यानी कि भारत से। ये उसने वहाँ पे कहा। साथ ही साथ उसने कहा उन बाकी देशों से यूएन कॉन्फ्रेंस में कि उनकी मदद की जाए, Nityananda की मदद की जाए, Kailasa के लिए आप लोग योगदान दें। इस डिस्कस इस डिस्कशन के बाद में Nityananda ने अपने ट्विटर अकाउंट पर एक ट्वीट किया और उसने जब ये ट्वीट किया था तो उसने लिखा था कि यूएस के मतलब United States of Kailasa at Geneva, UN, UN Geneva, United Nations Geneva. जब उसने ये ट्वीट किया, इस ट्वीट ने पूरी दुनिया भर में सनसनी फैला दी थी और पूरी दुनिया भर में इस देश की चर्चा होने लगी थी कि ये ऐसा कौन सा देश है जो अचानक से सामने आया, जो कि 193 करीबन जो रिकॉग्नाइज कंट्रीज़ हैं यूएन की, उसमें ये है नहीं, लेकिन फिर भी ये वहाँ पे कैसे पहुँच गया, ये सारी चीज़ें यहाँ से सवाल खड़े होने लगे। Nityananda के जो रिप्रेजेंटेटिव थे ये सारे के सारे, इन्होंने कई और बाकी कंट्रीज़ को भी भाई, कई बाकी आ, अमेरिका के कई सारे ऐसी सिटीज़ थी जिनको बेवकूफ़ बनाया। इसी में एक सिटी थी अमेरिका की, यूएस स्टेट नेवार्क, न्यू जर्सी की नेवार्क को, अमेरिकन सिटी नेवार्क को इस तरह से बेवकूफ़ बनाया गया Nityananda के रिप्रेजेंटेटिव के, के द्वारा कि दरअसल ये जो रिप्रेजेंटेटिव थे Kailasa के, ये अलग अलग देशों के साथ में डिप्लोमेटिक रिलेशंस बनाने के लिए उनसे कांटेक्ट कर रहे थे, जा रहे थे। इसी के तहत ये न्यू जर्सी के नेवार्क में जाते हैं और वहाँ के जो मेयर थे नेवार्क के, रास बराका, उनसे कांटेक्ट करते हैं। उनसे कांटेक्ट करके इन लोगों ने ये कहा कि एक पैक्ट पे साइन किया जाए सिस्टर सिटी पार्टनरशिप का नेवार्क और Kailasa के बीच में। जो मेयर थे रास बराका, वो उन्होंने इस पर स्वीकारी, अपनी हामी भर दी, उन्होंने स्वीकार लिया इस चीज़ को। और जब उन्होंने इस पर साइन कर दिया इस पैक्ट पे, इसके कुछ दिन बाद उन्हें ये पता चलता है कि इन्होंने जिस देश के साथ में साइन किए हैं एक सिस्टर सिटी ट्रीटी पे, एक सिस्टर सिटी पार्टनरशिप पे, ये एग्जिस्ट ही नहीं करता, ये कोई देश है ही नहीं, ये एक, इन्हें एक तरह से बेवकूफ़ बना दिया गया है। बाद में नेवार्क एडमिनिस्ट्रेशन ने इस पैक्ट को वॉइड डिक्लेयर कर दिया, उन्होंने मना कर दिया इससे। लेकिन इस तरह से करीबन बताते हैं कि 30 ऐसे अमेरिकन सिटीज़ हैं जिनको Kailasa के रिप्रेजेंटेटिव्स ने बेवकूफ़ बनाया, इस तरह से उनके साथ में साइन करवाए हैं। यहाँ पे इससे पहले भी दिसंबर 2022 में Kailasa के जो रिप्रेजेंटेटिव्स थे उन्हें देखा गया था ब्रिटिश हाउस ऑफ लॉर्ड्स में। ब्रिटिश हाउस ऑफ लॉर्ड्स में जब दिवाली की पार्टी एक चल रही थी, एक जश्न चल रहा था दिवाली का, वहाँ पे इनको बुलाया गया था रूलिंग कंजर्वेटिव पार्टी के दो सांसदों की तरफ से ब्रिटिश हाउस ऑफ लॉर्ड्स में। तो ये वहाँ पे भी पहुँचे थे और इसके बाद फिर से एक बार Kailasa पूरी दुनिया भर में इसका नाम जो था वो आया था सामने। अब सवाल यहाँ पे सबसे बड़ा क्या खड़ा होता है? सवाल सबसे बड़ा यहाँ पे ये खड़ा होता है कि जब दुनिया भर में दुनिया भर में Kailasa के रिप्रेजेंटेटिव्स जो हैं वो जा रहे हैं, यहाँ लोगों से मिल रहे हैं, अलग अलग देशों के साथ डिप्लोमेटिक रिलेशन बनाने के लिए उन्हें अप्रोच कर रहे हैं, ऑफर कर रहे हैं। साथ ही साथ में जो उसका ट्विटर अकाउंट है Kailasa का, Nityananda का, वो भी एक्टिव है, प्रो एक्टिव है। वहाँ पे रोज़ के ट्वीट्स हो रहे हैं, अपनी इन्फॉर्मेशन शेयर करते हैं। हाल ही में दो हज़ार बाईस में आप देखें तो यहाँ पे ई वीज़ा के लिए अपनी जो सिटीजनशिप है Kailasa की, उसके लिए Nityananda ने ट्वीट किया था ई वीज़ा के लिए। तो ये सारी चीज़ें ये लोग कर रहे हैं। साथ ही साथ में वेबसाइट्स पर सारी इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है। तो यहाँ पे ऐसे में हमारी भारत सरकार क्या कर रही है, क्योंकि उस जो ऐसा शख्स जिसने हमारे कानून का एक तरह से मजाक बनाया है, वो यहाँ से निकला है, भाग निकला है, वो एक तरह से आरोपी है, रेप का आरोपी है। फ्रांस की तरफ से उसके पास ऊपर लाखों डॉलर का धोखाधड़ी का आरोप है। ऐसे में Nityananda को वापस लाने के लिए क्या किया जा रहा है, ये एक बहुत बड़ा सवाल यहाँ पे खड़ा हो जाता है। करंट लोकेशन जो है वो Kailasa की इस, तम, इस समय पे अननोन है। मतलब आप ये देखिए कि ये किसी को नहीं पता कि ये कंट्री जो ये दावा किया जा रहा है Nityananda की तरफ से, यूएन में भी जो, वो जिस फर्जी कंट्री को लेके पहुंचा है, ये एग्जिस्ट करती भी है या नहीं। लेकिन रिपोर्ट्स अब आप ये देखिए कि अगर उसकी कॉर्पोरेट फिलिंग को देखा जाए तो Nityananda इस समय पे कहाँ है और कहाँ पे हो सकता है, इसकी कुछ डिटेल्स मिलती हैं, इसके कुछ फुटप्रिंट्स मिलते हैं, ये रिवील होते हैं। 2019 अक्टूबर में हांगकांग के ग्लोबल फाइनेंशियल हब में Kailasa लिमिटेड नाम से एक कंपनी रजिस्टर कराई गई Nityananda के द्वारा। ये कंपनी जो थी इसका एड्रेस था World Trust Tower, Stanley Street, Hong Kong. इसके बाद में आप ये देखिए कि Kailasa ने ये जो कई सारे इसके एफिलेटेड ऑर्गेनाइजेशंस थी, इनको शुरू किया यूएस के अंदर। ऐसी दस ऑर्गेनाइजेशन सामने आती हैं, ऐसे एनजीओज कई सारे सामने आते हैं जिनकी तरफ से ये पूरा इस जो एफिलेटेड थे Kailasa की तरफ से, इस Kailasa प्राइवेट लिमिटेड की तरफ से, और यहाँ से इनको शुरू किया गया अलग अलग जगह पे, सैन जोस में, मिशिगन में, मिनेसोटा में, पिट्सबर्ग में, डेलास में, ह्यूस्टन में और सिएटल में। यहाँ पे ये अलग अलग एनजीओज हैं, ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है, दस ऑर्गेनाइजेशंस, जो कि यहाँ से पूरा जो फंडिंग का फ्लो है एक तरह से Nityananda का और Kailasa का, ये सारा कुछ मैनेज करते हैं। यहाँ से ये पूरी फंडिंग का जो फ्लो है वो होता है। ये सारी चीज़ें एक शख्स जो कि रेप का आरोपी, जिसके ऊपर फ्रॉड का इल्ज़ाम, वो सब करे जा रहा है और यहाँ पे वो हिंदू धर्म की आड़ में अलग अलग देशों के साथ में कांटेक्ट करता है, उन्हें अप्रोच करता है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल है कि उसको लाने के लिए हमारी सरकार क्या कर रही है और किसने आखिर उसकी मदद की यहाँ से भागने में। तो ये था आज का एपिसोड जिसमें हमने आपको बताया कि किस तरह से एक सेल्फ स्टाइल्ड गॉडमैन खुद को कहने वाले, एक भगवान का अवतार खुद को बताने वाले Nityananda ने किस तरह से भारत से भागा है, किस तरह उसके यहाँ पे आरोप उसके ऊपर लगे थे, क्या वो पूरी स्टोरी थी जहाँ से उसको भागने पर मजबूर होना पड़ा और किस दौरान वो यहाँ से भागा होगा।
भारत सरकार का इस पर क्या कहना था और साथ में यूएन तक कैसे पहुंचा है, यूनाइटेड नेशंस की उस कॉन्फ्रेंस में ये कैसे पहुंचा, ये सब कुछ आज आपको बता दिया है। उम्मीद है आपको एपिसोड पसंद आया होगा। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको कई सारे लिंक्स मिल जाएंगे कोर्सेज़ के, जहां पे आप अपने सहूलियत के हिसाब से अपना एक बैच, अपना एक कोर्स सेलेक्ट कर सकते हैं। कई सारी आपको यहाँ पे फैसिलिटीज़ मिल जाती हैं, एक बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में क्वालिटी स्टडी मटेरियल मिल जाता है यूपीएससी सीएसई का। आप यहाँ पे अपनी तैयारी को बहुत ज़्यादा मजबूत बनाएंगे। और इसमें आपको लेने के लिए क्या करना है कि एक कोड लगाना है VJLIVE। VJLIVE आप कोड लगाएंगे, यहाँ पे आपको बाकी किसी भी कोड के मुताबिक के कंपैरिजन में सबसे बड़ा discount यहाँ पे आपको मिलेगा। जो आपको सत्तर हज़ार का कोर्स है, silver course P two I batch का, वो आपको चौबीस हज़ार रुपये में मिल जाएगा। एटीन मंथ्स की वैलिडिटी है उसकी। तो यहाँ पे आप ये ले सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको सारे लिंक्स मिल जाएंगे कोर्सेज़ के भी और साथ में हमारी प्लेलिस्ट का भी। हम कई सारे ऐसे एपिसोड्स आपके लेकर आते रहते हैं। मिलते हैं अब अगले एपिसोड में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।